Hello everyone, welcome back to my channel. You are watching Be Logical Be Natural. Summer season शुरू हो गया है तो हमें अपने स्किन केयर रूटीन में हमें कैसे हाइड्रेट खुद को रखना है उसके बारे में आज इस वीडियो में मैं आपको टिप्स बताऊंगी। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जो मैं टिप्स आज आपको बताऊंगी उसमें से आप क्या-क्या चीज़ें फॉलो करते हो, क्या-क्या नहीं फॉलो करते हो, आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। SUMMERS में हमें अपनी स्किन का ख़ास ख्याल रखना चाहिए, हमें अपने स्किन केयर रूटीन को चेंज करना चाहिए। सबसे पहले तो हम अपना फेस वॉश जो यूज़ करते हैं उसे चेंज कर देना चाहिए। आपको हमेशा विंटर्स के लिए अलग फेस वॉश यूज़ करना चाहिए और we-, अ, SUMMERS के लिए अलग फेस वॉश जो है वो यूज़ करना चाहिए। आप नेचुरल फेस वॉश भी बना सकते हो, मेरे चैनल पे उसकी वीडियोस बनी हुई है। आप अपनी स्किन के टेक्सचर के अकॉर्डिंग जो फेस वॉश है वो यूज़ कर सकते हो। अगर आपकी ऑयली है तो आप ऑयली के लीजिए, ले लीजिए, अगर आपकी ड्राई है, कॉम्बिनेशन है या कोई भी है, आप उसके अकॉर्डिंग ही अपना फेस वॉश चूज़ करें और सही चूज़ करें और उस SUMMERS में उसे ही यूज़ करें। कोई भी सीज़न हो, विंटर सीज़न हो या summer season हो, हमें घर से बाहर तो जाना ही पड़ता है। अभी लॉकडाउन चल रहा है तो उसकी वजह से तो हम अवॉइड कर सकते हैं, लेकिन लॉकडाउन ओपन होने के बाद क्या हमें अपनी स्किन का ख्याल रखना चाहिए और हमें जो उसकी है प्रॉपर केयर करनी चाहिए। तो SUMMERS हो या विंटर्स हो, हमें बाहर जाना पड़ता है, हमें सन के, अ, सामने आना ही पड़ता है और हमें सनबर्न्स हो ही जाते हैं। जो सन रेज होती हैं, जो सूर्य की किरणें होती हैं, वो हमारी स्किन को डैमेज कर देती हैं, सनबर्न्स की प्रॉब्लम हो जाती है, रैशेज़ हो जाती हैं। तो इसके लिए हमें, अ, गर्मियों में जो है सनस्क्रीन ज़रूर यूज़ करना चाहिए और एस पी एफ फिफ्टी तक का आपको जो है सनस्क्रीन यूज़ करना चाहिए। summer season हो या विंटर सीज़न हो, गर्मियाँ हो या सर्दियाँ हो, कोई भी सीज़न हो, मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि आप हमेशा सनस्क्रीन का यूज़ करें। इससे जो हमारी सन की रेज़ हैं वो हमें डायरेक्ट जो हमारी स्किन पे पड़ती हैं उससे सनबर्न, सन रैशेज़ की प्रॉब्लम नहीं होती है। और आपको दिन में दो से तीन बार सनस्क्रीन यूज़ करना चाहिए। अगर आप घर में रहते हैं तो आप एक बार भी यूज़ करें, लेकिन सनस्क्रीन गर्मियों में ज़रूर यूज़ करना चाहिए और ये आपको आपके जो मेकअप किट है उसमें ज़रूर ही होना चाहिए। summer season में अगर आप कहीं बाहर जाते हैं तो आप अपने फेस को कवर करके जाइए, अगर हो सके तो आप हैट पहन लीजिए। इससे जो है हमारी जो स्किन में जो सन रेज होती हैं वो डायरेक्ट नहीं आती हैं और हमारे सन रैशेज़ की प्रॉब्लम, सन स्किन की प्रॉब्लम वगैरह कुछ नहीं होती है, एलर्जी की प्रॉब्लम नहीं होती है। तो आप इन चीज़ों का ख़ास ख्याल रखें, अपने फेस को, अपनी बॉडी को कवर करें। हो सके तो कॉटन के कपड़े ही पहनें, वही इस गर्मियों के लिए सबसे ज़्यादा बेस्ट रहते हैं। और ज़्यादा टाइट फिटिंग आपको गर्मियों में कपड़े नहीं पहनने चाहिए। टाइट क्लोथिंग से जो हमारे, अ, पसीने की वजह से बैक्टीरियाज बनने लग जाते हैं, तो इसी वजह से हमें टाइट कपड़ों को अवॉइड करना चाहिए।
summer season में हमेशा लाइट कलर के ही कपड़े पहने, ज़्यादा डार्क नहीं पहनने चाहिए, उससे हमें ज़्यादा गर्मी महसूस होती है। और आपको ऐसे कपड़े पहनने चाहिए जो आपकी फुल बॉडी को कवर कर सके, ताकि जो सन की रेज़ हैं वो आपकी जो बॉडी पे हैं वो हार्मलेस ना कर सके। summer season में, स्पेशली summer season में हमें हाइड्रेशन हमारे लिए मस्ट है। आपको पानी खूब मात्रा में पीना चाहिए, इससे जो है हमारी बॉडी हाइड्रेट रहती है। आप नॉर्मल वाटर भी पी सकते हैं, नहीं तो आप नारियल पानी दिन में दो बार ज़रूर पीजिए। ये भी हमारी जो बॉडी है उसे हाइड्रेट रखने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। और पानी तो आपको गर्मियों में ज़रूर ही पीना चाहिए और जितना हो सके आपको पीना चाहिए। SUMMERs में ज़्यादा टेम्परेचर की वजह से हमारी जो बॉडी है वो डिहाइड्रेट हो जाती है, यानी कि हमारी जो स्किन में वो पानी की कमी हो जाती है। तो इसके लिए आपको अपने बॉडी में पानी की कमी नहीं होने देना है। आपको नॉर्मल वाटर पीजिए या आप Coconut water का यूज़ कर सकते हैं। summer season में हमें जो है हेल्दी डाइट लेनी चाहिए। जो हमें जंक फूड्स है, जो ऑयली फूड्स हैं, उन्हें कम खाना चाहिए और सीज़न के अकॉर्डिंग जो फ्रूट्स वेजिटेबल्स आती हैं उसे खाना चाहिए। summer season में बहुत से ऐसे फ्रूट्स हैं जो आप सभी को पसंद होंगे। आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको जो गर्मियों के सीज़न में सबसे ज़्यादा फेवरेट फ्रूट आपका कौन सा है जो आप खाना पसंद करते हैं। summer season में हमें अपनी डाइट में स्पेशली वो चीज़ें इंक्लूड करनी चाहिए जो हमारी बॉडी को पानी की मात्रा ज़्यादा दे पाएँ, जैसे कि ये वाटरमेलन है, ये हमारी जो इसमें ज़्यादा वाटर ही होता है और हमारी स्किन को summer season में स्पेशली वाटर की ही ज़रूरत होती है। तो आप हेल्दी ही चीज़ें लें, जो भी summer season में फ्रूट्स वेजिटेबल्स आ रहे हैं आप उसी का यूज़ करें, आप उसे ही खाएं, आप उसे ही अपने जो डाइट में है शामिल करें। आपको वही चीज़ें खानी चाहिए जिससे हमारी जो बॉडी है उसे विटामिन्स, मिनरल्स, वाटर की कमी जिसमें ना रहे, वो इजी से मिलती रहें। वाटरमेलन, कुकुम्बर, खीरा, इसमें बहुत ही मात्रा में जो है हाइड्रेशन के अकॉर्डिंग पानी पाया जाता है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। और हमें summer season में इन चीज़ों का ख्याल ज़्यादा रखना है, ऑयली फूड ना खाएं। आप अपने जो फूड्स आप खाते हैं उसमें सैलेड का यूज़ करें, खीरे का यूज़ करें, ककड़ी आती है उसका यूज़ करें। summer season है तो पोल्यूशन तो होगा ही, डेड स्किन भी होगी और इसे बचने के लिए हमें एक्सप्लोइट द स्किन, यानी कि हमें अपनी स्किन को जो है एक्सप्लोइट करना चाहिए, स्क्रब यूज़ करना चाहिए जिससे वो डेड स्किन ईजी से रिमूव हो सके और आपकी जो स्किन है वो बिल्कुल ही साफ़ रहे। मेरे चैनल पे बहुत सारे स्क्रब बनाने की वीडियोस पड़ी हुई हैं, आप वो चेक कर लीजिएगा, नहीं तो आपको ऊपर आई बटन में स्क्रब बनाने सबसे इजी स्टेप्स से जो आप स्क्रब बना सकते हैं मैं उसकी वीडियो डाल दूंगी, आप उसे ज़रूर देखिएगा। यही कुछ स्टेप्स फॉलो करके आप summer season को हेल्दी सीज़न बनाइए और हेल्थी रहिए और summer season को एंजॉय कीजिए अपने फेवरेट फ्रूट वेजिटेबल्स के साथ। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर किया कीजिए और कमेंट भी किया कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी किया कीजिए।
और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, ऐसे ही आपको इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आगे भी मिलती रहेंगी। Thank you for watching.